नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा SSC GD constable के रिगार्डिंग आपके जो मार्क्स हैं, फाइनल मार्क्स, मतलब जो आपका फिजिकल अभी होने वाला है, फिजिकल के बाद जो मेडिकल के लिए कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किया जाएगा, वहाँ पर आपके मार्क्स कितने बढ़ने के चांसेस हैं। ये कमेंट काफ़ी देखने को मिल रहा था कि मेरा मार्क्स फिजिकल से चार नंबर अधिक है, दो नंबर अधिक है, मैं नक्सल डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ, क्या मुझको फिजिकल की प्रिपरेशन करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, इस तरह की काफ़ी कमेंट्स हमको देखने को मिले। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक आप ध्यान से देखिएगा, तभी आपके डाउट्स क्लियर होंगे, नहीं तो आप डिफरेंट डिफरेंट वीडियो पर जाकर कमेंट करते रह जाएंगे, आपका डाउट क्लियर नहीं होगा। तो यही बात है, वीडियो को पूरा कंसंट्रेशन के साथ लास्ट तक देखें। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बात करूँगा जो फाइनल मेरिट होगा या इसके जो फिजिकल के बाद जो मेडिकल के लिए आपका जो कटअप तैयार होगा, उसके बारे में कोई भी यूट्यूबर आपको एग्जैक्ट डेटा नहीं बता सकता। हम लोग पिछले जो एक्सपीरियंस है, पिछले जो एनालिसिस डेटा हैं, उसके आधार पर आपके साथ यहाँ पे बात करेंगे कि आपके मार्क्स कितने बढ़ने के उम्मीद हैं। ठीक है, यहाँ पे जो आपके कटअप है वो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट फैक्ट पर डिपेंड करता है। सबसे पहले आपके स्टेट पर देखिए, जैसे कि जो पूर्व के राज्य हैं, जैसे आसाम या साउथ के जो स्टेट्स हैं, केरला, इस तरह के जो राज्य हैं वहाँ पर जो कटअप होता है काफ़ी कम देखने को मिलता है। वही आप बात करें बिहार की या यूपी की या आप राजस्थान की या आप एमपी की, तो ये जो राज्य हैं इनके कटअप काफ़ी अधिक जाते हैं। ठीक है, तो ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं, इस पर आपका कटअप बहुत प्रभावित होने वाला है। ठीक है, उसके बाद आप किस डिस्ट्रिक्ट से आते हैं, आप जनरल डिस्ट्रिक्ट से आते हैं, नक्सल डिस्ट्रिक्ट से आते हैं या बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। ठीक है, यहाँ पर ये चीज़ें भी काफ़ी मायने रखेगी। ठीक है, यदि आप जनरल डिस्ट्रिक्ट से आते हैं तो आपके जो कट ऑफ के मार्क्स हैं वो कितने बढ़ेंगे, मैं आपके साथ आगे बात करूंगा। पहले मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ कि आपका जो कट ऑफ है कैसे तैयार किया जाता है। उसके बाद कैटेगरी वाइज तैयार की जाती है कि आप किस कैटेगरी से आते हैं, आप जनरल से आते हैं या आप ई डब्ल्यू एस से आते हैं या आप ई ओ बी सी कैटेगरी में हैं या आप एस सी कैटेगरी में हैं या एस टी कैटेगरी में हैं। उसके बाद आपके पोस्ट के अकॉर्डिंग कि फर्स्ट, जैसे कि आपने फर्स्ट नंबर पर कितने कैंडिडेट ने कोई सी I S F चुना है, कोई सी आर पी एफ चुना है, तो उसमें कितने कैंडिडेट्स के मार्क्स कितने हैं, मतलब पोस्ट के अकॉर्डिंग भी आपका कटअप तैयार होता है। ठीक है, अब आपको यहाँ पर समझना होगा कि फिजिकल के लिए यहाँ पर दो लाख पचासी हज़ार दो सौ एक कैंडिडेट्स को बुलाया गया है। ठीक है, और यहाँ पर टोटल जो वैकेंसी है पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर है। और यहाँ पर आपके नोटिफिकेशन में क्लियरली मेंशन है कि तीन गुना कैंडिडेट्स को मेडिकल में शामिल किया जाएगा, मतलब पचहत्तर हज़ार आठ सौ तेरह लगभग इतने कैंडिडेट्स को मेडिकल के लिए चुना जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि फिजिकल में कितने लड़कों को यहाँ पर हटाना है।
फिजिकल में ज़बरदस्त लड़कों को हटाई जाएगी। छोटी छोटी बातों को, जैसे किसी का चेस्ट एक सेंटीमीटर कम है, किसी की हाइट थोड़ी सी पॉइंट वन भी कम है, तो वहाँ आपको सीधे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर जो हाई नंबर वाले कैंडिडेट्स हैं, जिनके कट ऑफ के मार्क्स बहुत ज़्यादा हैं, वो यहाँ पर भी उनका फिजिकल में थोड़ा सा भी अगर कमी होगा तो वो वहाँ पर डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो कट ऑफ है काफ़ी ज़्यादा जाने वाला है, ऐसा बिल्कुल नहीं। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं जैसे कि जो जनरल डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट्स हैं, तो यहाँ पर जो जनरल डिस्ट्रिक्ट का जो कट ऑफ रहेगा ज़्यादा अधिक ऊपर जाने के चांसेस नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो पहले से ही कट ऑफ जो है थोड़ा बढ़ कर आता है। तो यहाँ पर आप मान के चलते हैं कि चार से छः नंबर यहाँ पर बढ़ने के चांसेस हैं। ये जो नक्सल डिस्ट्रिक्ट्स है और बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इनके कट ऑफ ये जनरल डिस्ट्रिक्ट के कट ऑफ से कम आते हैं, ठीक। तो यहाँ पे जो इसका जो कट ऑफ है कुछ अधिक बढ़ने के चांसेस होते हैं। तो यहाँ पे मान के चलिए आप यहाँ पे छः से दस नंबर यहाँ पे बढ़ेंगे, लगभग मैं अनुमान बतला रहा हूँ, ये एग्जैक्ट डाटा नहीं है कि इतने ही बढ़ेंगे, ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन एक अनुमान किया जा सकता है कि हाँ इतने मार्क्स आपके बढ़ सकते हैं। नक्सल डिस्ट्रिक्ट में, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट में मार्क्स इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि आपका फिजिकल का जो कट ऑफ है जनरल के कट ऑफ से काफ़ी कम पे गया है, ठीक। तो इसके कारण आपके यहाँ पर जो मेडिकल के लिए जो कटअप जो तैयार होगा, जो आपका ये जो कैंडिडेट का लिस्ट तैयार होगा, वहाँ पे मार्क्स आपको बढ़ने को जरूर देखने को मिलेंगे। उसके बाद ये जो कैटेगरी वाइज है, जैसे कि पिछले बार कटअप तैयार हुआ, ये उसी के अकॉर्डिंग होगा, यहाँ पे कुछ ज़्यादा डिफरेंट देखने को नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे जो आपका जो सवाल था कि आपके मार्क्स जो हैं चार अधिक है, दो अधिक है, आपको फिजिकल की प्रिपरेशन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। देखिए, हर चीज़ का अपना एक्सपीरियंस होता है। जैसे कि बहुत सारे मैंने देखा है कैंडिडेट्स यहाँ पर फिजिकल के बारे में पूछते हैं कि डॉक्यूमेंट कौन-कौन सा लगता है, वहाँ पर क्या होता है। आप उस चीज़ को तब तक जाकर अच्छा समझेंगे जब वहाँ पे आप प्रेजेंट होंगे। आपके मार्क्स 0.1 भी अधिक है तो मैं सजेस्ट करता हूँ कि आपको फिजिकल में जाना चाहिए, इसलिए नहीं कि आपका सिलेक्शन लेना है, बल्कि इसलिए कि आपको एक्सपीरियंस लेना है, ताकि नेक्स्ट टाइम आप हर चीज़ के बारे में अच्छे से अवेयर हो जाएं, ठीक है, कि वहाँ पे क्या प्रॉब्लम हो सकती है, डॉक्यूमेंट में क्या लगता है, हर चीज़ आप अच्छे से जानेंगे, समझेंगे, इसका फ़ायदा आपको बिल्कुल मिलेगा। ये जो एक्सपीरियंस है, ये कोई भी यूट्यूबर ये वो आपको वैसा एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकता है। तो आपके मार्क्स मैंने बोला कि 0.1 भी अधिक है तो आप फिजिकल के लिए बिल्कुल जाइए। आप अपने से नहीं कि मैं नहीं होगा ही नहीं, होना या नहीं होना अलग चीज़ है, आपको अनुभव मिलने लगा, ठीक है। यदि इसके बाद भी आपके मन में कोई डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर लिखिए। Thank you.